इस सेक्टर की शटलेस तस्वीरों ने लड़कियों को किया बेहाल फैंस ने कहा सरकार इनकी शट को करेब बैन बॉलिवुड के मशूर अभिनेता विकी कौशल की एक शटलेस तस्वीर ने इंस्टाग्राम पर हड़कंप मचा दिया है अब तक एसे 8 लाग से ज्यादा लोग लाई कर चुके है इनमें 60 प्रतिशत से ज्यादा लड़किया है जबकि फोटो के उपर कमेंट करने वाली 90 प्रतिशत से ज्यादा लड़किया है पुरी फेम विकी कोशल की इस तस्वीर पर एक सूर में लड़कियों ने प्यार उढ़िल दिया है ज्यादतर लड़कियों ने उन्हें बेहद होट बताते हुए उनसे विवाह करने वो बड़ी ही मासूंता से ऐसा दुबारा ना करने को बोला है जबकि कुछ ने सरकार से विकी कोशल कुशट होने पर बैन कर देने की मांग की विकी कोशल की इस तस्वीर को यूं तो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से लेकर कॉपी के कबसे भी गरम बता दिया गया है कुछ लड़कियों ने इस फोटो पर आई एम प्रेगनेंट जैसे कमेंट भी किये हैं लेकिन सेक्डों कमेंट के बीच मानवी सिंग नाम की ओभोकता ने सबसे मासूम कमेंट लिखा मानवी ने कहा कल पेपर है पढ़ने नहीं दोगे ना तुम इसके बाद से इस कमेंट को डेर सौ से ज्यादा लोग पसंद कर चुगे है दिव्यादत्ता ने कहा ज्यादती है ऐसा नहीं है कि इस फोटो केवल आम लड़कियां ही फ्यदा हुई है बॉलिवुड अभिनेतरी रचांचड़ा ने इस पर अपनी रियेक्शन दर्ज कराई है वो जानना चाहती है कि विकी कोशल ने फोटो कहां खेचाई है जबकि दिव्यादत्ता ने बोला ये ज्यादती है इसके अतिरिक्त तन्मय भट्च से लेकर रगव जुयाल तक ने विकी कोशल की इस तस्वीर पर रोमांटिक कमेंट किया है उलेक्निय है कि विकी कोशल की आरम भ्यून तो अनुराग कशब के साथ गैंग अफ वासेपुर में असिस्टेंट डायरेक्टर से हुई थी इसके बाद लव सब तेचिकन खुराना वबांबे वेलवेट से होते हुए नीरज घेवन की फिल्म मसान 2015 तक पहुंचे वहिट हो गए इस फिल्म ने उन्हें पहचान दिलाई लेकिन तीन वर्षो तक उनकी कोई फिल्म चली नहीं इनमें अनुराग कशब की रमन रगव 2.00 भी शामिल रही विकी कौशल ने 2018 में राजी में एक पाकिस्तानी अधिकारी बने थे आलिया भट के पतिक के रूप में उन्होंने इस भुमिका को इतने शांदार तरीका से निभ्याथा की लड़कियां उनके उपर फिदा होने लगी थी रही थी कसर वेब सीरीज लस्ट स्टोरीज मन मर्जिया ने पूर कर दी इस बीच संजु में उनके भुमिका को भी सरहा गया था लेकिन जिस फिल्म के बाद वो दिलों पर राज करने लगे वो फिल्म इसी वर्ष जनवरी में रिलीज हुई उरीदी सर्जिकल हर्ताल थी इसके बाद से वो लड़कियों के सबसे खास बने हुए हैं अभी वे सैम मान एक्ष औव उदम सिन की बायोपिक पर कारेक कर रहे हैं इस मुद्दे में उन्होंने सलमान खान रितिक रोशन को मुकाबला दे दी है वर्ष तक लड़कियों के सबसे पसंदीदा अभी नेताओं में सलमान वर रितिक शामिल रहे हैं